बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दिल्ली तक सियासत में बवाल मचा दिया है। जो लोग कहते थे कि नीतीश कुमार बीमार हैं, उनका फ़ायदा उठाया जा रहा है, उनकी पार्टी पर भाजपा कब्जा करना चाहती है, उन सबको नीतीश कुमार ने एक ही जवाब में चुप करवा दिया। इतना ही नहीं, नीतीश कुमार ने एनडीए गठबंधन की भाजपा और उनके बड़बोले नेताओं को यह भी बता दिया कि अब भी बिहार की सियासत उन्हीं के इर्द गिर्द घूमती है। दरअसल नीतीश कुमार अब अपना उत्तराधिकारी घोषित करने वाले हैं, जिसके लिए संजय झा का नाम निकलकर सबसे आगे आ रहा है। इन्हें नीतीश कुमार राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष भी घोषित करेंगे। मिशन 2025 की रूपरेखा भी इस बैठक में तय कर दी जाएगी। आपको बता दें कि 2025 में बिहार विधानसभा के चुनाव होने हैं। यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि नीतीश कुमार ने यह सब ऐसे वक्त पर किया है जब बिहार भाजपा के बड़े नेता ashwini choubey ये कह रहे हों कि हमें आयातित माल पसंद नहीं है, यानी बाहर से आए हुए लोग हमें पसंद नहीं है, और यह सीधा सा इशारा नीतीश कुमार पर ही है। आने वाले 2025 के विधानसभा चुनाव भाजपा पूर्ण बहुमत लाएगी, ये ashwini choubey का कहना है। दूसरी ओर केंद्र सरकार में नीतीश के बराबर बराबर मंत्रियों वाली बात भी नहीं मानी गई। ऐसे में लगातार सवाल किए जा रहे थे कि क्या अब नीतीश कुमार एनडीए में बने रहेंगे, तो आधिकारिक तौर पर JDU की ओर से कोई बयान तो नहीं आया, मगर नीतीश कुमार मोदी की सभाओं में जरूर कहते देखे गए कि हम आपका साथ कभी नहीं छोड़ेंगे। हालांकि नीतीश ऐसा ही लालू और राहुल से भी कहते रहे हैं, मगर दूसरी ओर आरजेडी की ओर से भी आवाज उठी जरूर है कि नीतीश कुमार जल्द ही एनडीए का साथ छोड़ने वाले हैं और उसके बाद भाजपा पूरी तरह से खत्म हो जाएगी। खैर, अब नीतीश कुमार के JDU की राष्ट्रीय कार्यकारिणी बैठक में यह तय हो जाएगा कि उनके आगे की रणनीति क्या होगी। इस बैठक में नए राष्ट्रीय अध्यक्ष के नाम का ऐलान भी हो सकता है। दिल्ली में आयोजित दो दिवसीय JDU की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में राष्ट्रीय अध्यक्ष के नाते नीतीश कुमार अध्यक्षता करेंगे। कार्यकारिणी की बैठक में पटना से पार्टी के तमाम बड़े नेता दिल्ली पहुंच चुके हैं। दो दिवसीय बैठक में देश के मौजूदा राजनीतिक परिदृश्य की समीक्षा और दूसरे राज्यों में पार्टी के विस्तार किए जाने पर चर्चा होगी। JDU को नया कार्यकारी अध्यक्ष मिलेगा। संजय झा का नाम रेस में सबसे आगे है। दिल्ली में JDU राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक है। इस बैठक में विधानसभा चुनाव की रणनीति पर चर्चा होगी। यहां हमें एक बात का ध्यान रखना होगा कि अगर ये पटकथा बिहार और केंद्र दोनों को देखते हुए लिखी जा रही है तो अकेले नीतीश कुमार के इंडिया गठबंधन के साथ आने से कुछ होने वाला नहीं है, क्योंकि JDU के सिर्फ 12 सांसद जीत कर आए थे। ऐसे में नीतीश कुमार के ऊपर जिम्मेदारी ये होगी कि वो आए तो चंद्रबाबू नायडू को साथ लेकर आए और उनके सांसद भी। अगर नीतीश कुमार ऐसा करने में कामयाब हो जाते हैं तो इंडिया गठबंधन इन्हें प्रधानमंत्री का पद भी दे सकती है। हालांकि ये सब इतना आसान होने वाला नहीं है।